साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल Easy Study Pharmacy, जहां दवाइयों की आपको संपूर्ण जानकारी मिलती है। साथियों आज हम आपके बीच डिस्कस करेंगे Azithral-XL Liquid 200। साथियों ये 30 एम एल का जो है लिक्विड है। साथियों एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये प्रोडक्ट है। साथियों साथियों ये रेडी टू यूज है, ये लिक्विड है। बहुत से जो है एंटीबायोटिक आते हैं बच्चों के, तो उसमें क्या होता है, ड्राई पाउडर होता है और उसमें वाटर फॉर इंजेक्शन मिलाना पड़ता है, पर ये रेडी टू यूज है। साथियों एजिथ्राल 200 लिक्विड जिसका कंपोजिशन है azithromycin oral suspension 200 M G in 5 M L। साथियों ये शेड्यूल एच की दवा है, फिजिशियन या पीडियाट्रिशियन डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही साथियों मिलती है। साथियों जो इसकी एमआरपी है एट्टी टू रुपीज़ सेवेंटी फोर पैसा है 30 एम एल की। साथियों साथियों इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे हम जो है Azithral-XL है क्या, साथ ही साथ हम बात करेंगे इसके इम्पॉर्टेंट यूजेस की, साइड इफ़ेक्ट की, और ये बच्चे के शरीर में वर्क कैसे करता है, इंट्रैक्शन की, प्रिकॉशन की, वार्निंग की एंड डोजेस की बात करेंगे। तो साथियों सबसे पहले हम बात करेंगे डिस्क्रिप्शन की, एजिथ्राल है क्या। तो Azithral-XL जो है साथियों ये एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल कंपनी का जो है प्रोडक्ट है और ये लिक्विड ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, मतलब कहने का मतलब है रेडी टू यूज है। साथियों Azithral-XL oral liquid used for the treatment of bacterial infection. साथियों ये बच्चों के अंदर जो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है उसमें यूज हो जाता है, यूज होता है। जैसे कि इन द ईयर्स, कान में अगर इन्फेक्शन हो जाता है, लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है, थ्रोट में इन्फेक्शन हो जाता है, अगर बच्चों को टॉन्सिल्स हो जाते हैं उसमें इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ फेफड़े में एयरवेज है या रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में एयरवेज में नमी भर जाती है, ठंडक लग जाती है और निमोनिया के लक्षण हो जाते हैं, या नेसल पैसेज में दिक्कत होती है, skin and soft tissue infection हो जाता है, उसमें ये जो है उपयोग करने वाला लिक्विड है। साथियों it is also used in the treatment of enteric fever. बच्चों को जो है फीवर आ जाता है, निमोनिया हो जाता है और लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है। लंग्स में इन्फेक्शन होता क्या है, due to coming in contact with infected person. जैसे कोई इन्फेक्टेड पर्सन और उससे बच्चे को खा मतलब क्या हुआ, खांसी आने लगी और जो है उसको जो है क्या कहते हैं कि निमोनिया हो गया, या इसमें इस तरह से सीओपीडी का केस हो गया। ऐसे केस में क्या होता है साथियों, Azithral-XL Liquid का इस्तेमाल किया जाता है। साथियों एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल की कम प्रोडक्ट है, एट्टी टू रुपीज़ सेवेंटी फोर पैसे का है। डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से आसानी से केमिस्ट की दुकान पे मिल जाएगा। साथियों साथियों इसके यूजेस की बात करेंगे, ये तो डिस्क्रिप्शन हो गया। यूजेस की बात करेंगे तो साथियों जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया कि Azithral oral liquid used for the treatment of bacterial infection in the ears. अगर ईयर्स में हो जाता है जिसको हम ओटाइटिस मीडिया कहते हैं, उसमें बच्चे के इस्तेमाल किया जाता है। लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है किसी तरह से, जैसे क्या होता है कि सीओपीडी का केस है, लंग्स में जो है जैसे सर्दी लग गई है, खांस रहा है, छींक रहा है, और सपोर्टिव मेडिसिन के साथ इसको दिया जाता है क्योंकि ये एंटीबायोटिक है। साथ ही साथ थ्रोट में इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। अगर बच्चे को टॉन्सिल्स हो जाते हैं, टॉन्सिलाइटिस कहते हैं जिसको, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। एयरवेज में दिक्कत होती है, उसमें नेसल पैजेस में प्रॉब्लम हो जाती है, skin and soft tissue infection हो जाता है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ क्या होता है कि खांसी आती है, कोल्ड हो जाता है, तो जो है उसमें क्या होता है, इस जो है इस दवाई को जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथियों ये मतलब लंग्स के इन्फेक्शन में जो है इस्तेमाल किया जाता है, जैसे किसी के संपर्क में आने से जो है कंटामिनेटेड या उसका जो है कपड़ा वपड़ा इस्तेमाल करने से बच्चे को खांसी हो जाती है, सीओपीडी हो जाती है, फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। साथियों एंट्रिक फीवर में इस्तेमाल किया जाता है, निमोनिया बच्चे को हो जाता है उसमें इस्तेमाल किया जाता है, और फायरिंग्स बढ़ जाते हैं जिसको हम फैरेंजाइटिस कहते हैं, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। एंड साइनोसाइटिस मतलब साइनस बढ़ जाते हैं, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। और कान का इन्फेक्शन है, सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन है, किसी तरह का बैक्टीरियल का इन्फेक्शन है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। साथियों इसी के साथ इसके हम साइड इफ़ेक्ट बताएंगे। बच्चों में इस्तेमाल करने से इसके हल्के फुल्के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे बच्चे को डायरिया होने के चांस हो जाते हैं, नोजिया एंड वोमिटिंग होने के चांस हो जाते हैं। साथियों स्टमक में पेन होने लगता है, स्टमक में ऐंठन मरोड़ हो जाती है, क्रेम्स हो जाता है, कभी कभी खाना इंडाइजेस्ट हो जाता है, जैसे कि दूध पीता है बच्चा और उसके बाद जो है क्या होता है साथियों कि वो उल्टी करने लगता है। और फिर उसके बाद क्या होता है साथियों, कभी कभी स्किन में रेडनेस हो जाता है, किसी किसी बच्चे को थकान ऐसी महसूस करता है बच्चा, जो है चक्कर आने लगता है, ऐसा करके बताता है। तो ये साइड इफ़ेक्ट हैं इसके। साथियों ये बच्चे की बॉडी में वर्क कैसे करता है, how to work Azithral XL liquid 200। तो साथियों जैसा कि आपको बताया ये जो है एक एंटीबायोटिक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में इस्तेमाल करने वाली दवा है। साथियों ये क्या करता है, it works by interfering with the synthesis of essential protein. जो बैक्टीरिया के अंदर मतलब सिंथेसिस ऑफ एसेंशियल प्रोटीन जो बनता है उसको जो है क्या करता है ये मतलब ब्रेक कर देता है। कहने का मतलब है कि जो बैक्टीरियल प्रोटीन होती है वो बैक्टीरिया को चाहे होती है और उसको जाके जो जो है ब्रोकन कर देता है, और फिर उससे क्या होता है, बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाता है और मर जाता है। ऐसे क्या होता है, इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है। साथियों एजिथ्राल लिक्विड एक्सेल 200 जो है, है जो 30 एम एल का, इसका बहुत दवाइयों के साथ इंट्रैक्शन है। तो जब भी पीडियाट्रिशियन को अपने बच्चे को दिखाएं या फिजिशियन को दिखाएं तो उनको बता दें कि जैसे थियोफाइलिन का अगर कोई सिरप दे रहे हैं बच्चे को या स्टेटिन की कोई दवा है या या एंटाएसिड बच्चे को दे रहे हैं, जैसे एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड दे रहे हैं या डिगॉक्सिन है या किसी तरह की बीमारी है जैसे लीवर इम्पायर्ड फंक्शन है या किडनी इम्पायर्ड फंक्शन है, ऐसे केस में इस दवाई का सेवन नहीं किया जाएगा। तो डॉक्टर अपने हिसाब से जो है विवेक से लिखेंगे। साथियों, इसीलिए जो है समस्या पहले ही बता देनी चाहिए। साथियों, वार्निंग की बात करेंगे तो ये बच्चे को अगर मायस्थीनिया ग्रेविस है या बहुत पहले से डायरिया है भयंकर, उसमें ये नहीं चलेगी क्योंकि ये लूज मोशन बढ़ा देती है और एंटाएसिड अगर बच्चे को चल रहा है उसमें ये नहीं दिया जाएगा। साथियों, प्रिकॉशन की बात करेंगे तो जिनके किडनी इम्पायर्ड फंक्शन है या लीवर फंक्शन है या एंटासिड चलता है या इसी तरह की जो है एरिथ्रोमाइसिन ग्रुप की दवा पहले दिया है और बच्चे को सूट नहीं किया है, ऐसे केस में ये दवाई जो है नहीं दी जाएगी। साथियों, डोजेस की बात करेंगे तो dose as prescribed by weight age. साथियों, बच्चे का वेट एज के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं तो डॉक्टर इसका डोज एडजस्ट करते हैं पीडियाट्रिशियन, अदरवाइज़ डिजीज़ के हिसाब से जो है इसका डोज होता है। वैसे तो अगर सर्दी जुकाम खांसी है या रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, फैरेंजाइटिस है या इस तरह की बीमारी है, निमोनिया है, जुकाम है, तो उसमें ढाई एम एल सुबह, ढाई एम एल शाम को ये जो है ढाई से तीन साल के बच्चे को दिया जाता है साथियों। अदरवाइज़ डोज जो है डॉक्टर एडजस्ट करते हैं। साथियों, बहुत ही अच्छा लिक्विड है, मार्केट में आसानी से मिल जाएगा साथियों। और ये देखिए साथियों, ये रेडी टू ईट है साथियों। ये इस पे जो है कंटेनर लगा है, कंटेनर में जो है इसका मेजरिंग है, जैसे बच्चे को कितना देना है ये इसमें जो है यहाँ पे लिखा होता है साथियों। तो साथियों, इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें ज़रूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।